नमस्कार, आप देख रहे हैं nation news. मैं हूं आपके साथ खुशबू सांघवी। बिहार में जो कोरोना का रफ्तार है वो अब एक बार फिर से बढ़ चुका है। वहीं अगर बात कर ले पिछले कुछ दिनों में तो बिहार में जो कोरोना के केसेस थे उसमें कमी देखने को मिली थी। बिहार में लगभग एक हज़ार पंद्रह सौ इसी के आसपास कोरोना के केसेस पाए जा रहे थे, लेकिन अब एक बार फिर से बिहार में कोरोना का जो केसेस है वो बढ़ चुका है। आपको बता दें कि आज बिहार में टोटल जो कोरोना के केसेस हैं वो अठारह सौ सैंतीस है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो अपडेट जारी किया गया है उसमें बताया गया है कि आज बिहार में अठारह सौ सैंतीस नए केसेस मिले हैं। वहीं पटना जो है वो फिर से सबसे पहले पायदान पर है और दूसरे पायदान पे सीतामढ़ी और तीसरे पायदान पे नालंदा है। आपको बता दें कि पटना में तीन सौ बानवे केसेस मिले हैं, वहीं सीतामढ़ी में एक सौ चौदह और नालंदा में अंठानवे केसेस पाए गए हैं। तो अब आपको बताते हैं कि जो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से अपडेट जारी किया गया है उसमें जिले में क्या कुछ केसेस पाए गए हैं। आपको बता दें कि अररिया में आज जो टोटल केसेस हैं वो उनसठ पाए गए हैं। वहीं अरवल की बात कर ले तो पाँच केसेस मिले हैं। वहीं औरंगाबाद में अट्ठाईस, बांका में पच्चीस, बेगूसराय में अड़तीस, भागलपुर में सैंतीस, भोजपुर में तिरपन, बक्सर में पाँच, दरभंगा में इकतालीस, ईस्ट चंपारण में चौवालीस, गया में चौंसठ, गोपालगंज में सैंतीस, जमुई में तैंतीस, जहानाबाद में इकतीस, कैमूर में तीन, कटिहार में बावन, खगड़िया में चौदह, किशनगंज में अट्ठाईस, लखीसराय में छत्तीस, मधेपुरा में बावन, मधुबनी में संतावन, मुंगेर में पैंतालीस, मुजफ्फरपुर में पचपन, पूर्णिया में पैंतीस, rohtas में अट्ठाईस, सहरसा में छियासठ, समस्तीपुर में बीस, सारण पैंतीस, शेखपुरा छियालीस, सिवान इकतीस, सुपौल चौबीस, वैशाली बाईस, वेस्ट चंपारण में कुल इक्यावन केसेस मिले हैं। तो ये था जो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो अपडेट जारी किया गया था, जिसमें अठारह सौ सैंतीस टोटल केसेस आज पाए गए हैं। वहीं अगर बात कर ले बिहार में एक्टिव केसेस की तो बिहार में बारह हज़ार एक सौ अड़सठ एक्टिव केस अभी मौजूद हैं। वहीं अगर मरने वालों की संख्या 24 घंटे के भीतर अगर मरने वालों की संख्या की बात करें तो सात लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं टोटल मरने वालों की जो संख्या है वो एक हज़ार तीन लोगों की मौत अब तक हो चुकी है। वहीं अगर बिहार में टोटल कोरोना केसेस की बात कर ले तो दो लाख उनहत्तर हज़ार इकसठ मरीज हैं। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए nation news के साथ। नमस्कार।